bank यूनियन वाले जो हैं वो bank यूनियन की hadtal के लिए जाने वाले हैं 26 और 27 के लिए प्रस्तावित छुट्टी पर, जिस पर हम आपको बताने वाले हैं कि यहाँ पर 26 और 27 अगर दो दिन अवकाश के लिए गए तो 26 और 27 के लिए हो जाएगी bank की hadtal. 28 तारीख को सेकंड सैटरडे बैठ जाएगा, उसके लिए हो जाएगी अवकाश। 29 सितंबर को संडे है, इसकी वजह से bank का हो जाएगा अवकाश। 30 सितंबर की बात की जाए तो हमारे छमाही वार्षिक समापन है बैंकों का, इस वजह से उसका भी काम आम आदमी का नहीं हो पाएगा। एक तारीख की बात करें यानी कि एक अक्टूबर की बात करें तो वहाँ पर ज़्यादातर बैंकर्स छुट्टी पर रहेंगे और दो अक्टूबर की बात करें तो वहाँ पर है गांधी जयंती। तो यानी कि एक सप्ताह कुल मिला के एक ऐसा है जिसमें एक आम आदमी का काम यहाँ पर नहीं होने वाला है बैंकों का। उसमें हम आपको ये ज़रूर सूचना देने वाले हैं कि ये तो हुई सारी डिटेल की बात जिसमें हमें अवकाश मिलने वाला है, पर यहाँ पर bank के अधिकारियों और हमारे वित्त मंत्री श्री राजीव कुमार जी की बैठक हुई है जिसमें प्रस्तावित जो hadtal थी उसमें मेन रीजन थे ये तो दस बैंकों का विलय होने वाला है, उस दस बैंकों को चार बैंकों में कन्वर्ट कर देंगे। तो एक तो वो चीज़ थी, उसकी वजह से था बड़ा कारण hadtal का, साथ ही साथ वेतन बढ़ाने के मुद्दे के साथ और कुछ भी मुद्दे साथ में थे, इसकी वजह से ये 26 और 27 तारीख को hadtal रखी गई थी। पर मैं आपको अब इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि 26 और 27 सितंबर की जो hadtal थी वो फिलहाल के लिए टल चुकी है, क्योंकि इन बैंकों के अधिकारियों की और साथ ही साथ हमारे वित्त मंत्री की बैठक के साथ यह समझौता हुआ कि अब आपकी बातों पर विचार विमर्श किया जाएगा और उसे प्रायिकता दी जाएगी। फिलहाल के लिए यह hadtal टाल दी गई है, आप आराम से अपने बैंकों के कार्य कर सकते हैं। आप अगर चिंतित थे कि अगर 27 और 28 तारीख को अगर अगर bank रहे बंद तो आगे एक सप्ताह पूरा रूटीन कुछ इस तरह का है कि जिसमें आप आम आदमी यानी कि आप और मैं बैंकों के कार्य नहीं कर पाएंगे। हम सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट bank की बात कर रहे हैं, इसमें प्राइवेट बैंकों का कोई भी लेना देना नहीं है। वो जैसे पहले खुले थे वैसे के वैसे अब भी खुले रहेंगे। बस शर्त है कि जो संडे सैटरडे की छुट्टी आती है वो अलग हो जाती है, उसके अलावा उनका कोई अवकाश फिलहाल मुझे देखने को नजर नहीं आता। जाहिर सी बात है दो अक्टूबर को तो छुट्टी है ही। hadtal के मामले में प्राइवेट बैंकों का कोई भी इसमें हाथ नहीं है, वो नहीं तो छुट्टी पर जाने वाले थे और नहीं पर छुट्टी पर जाएंगे। ये सारी और सारी गवर्नमेंट bank की बात चल रही है। यहाँ पर दस बैंकों का विलय होने वाला है। यहाँ पर दस बैंकों का विलय मिलकर एक चार bank क्रिएट, सारों विलय करके एक चार bank बना देंगे। उस वजह से ये चीज़ निर्धारित की गई कि छब्बीस और सत्ताईस तारीख को अवकाश पर जाया जाएगा। पर फिलहाल ये निष्कर्ष निकल चुका है कि अब छब्बीस और सत्ताईस तारीख को बैंकों के कर्मचारियों की hadtal नहीं रहेगी, bank डेली की तरह खुले रहेंगे, आप अपने कार्य कर सकते हैं। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, सोचा आपको दे दूं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक दबाकर उत्साह बढ़ाइए, हमारे चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आगे शेयर करके हमारा मनोबल बढ़ाने में हमारा प्रयास कीजिए। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।